मर्याता सहित पर्वतों का वर्णन सूच जी बोले 50 करोड योजन विस्तार वाले समुद्र तथा 7 द्वीपों और लोका लोग पर्वतों से प्रित्वी युक्त है मेरू से उत्तर में नील पर्वत उससे उत्तर में श्वेत है तथा उससे उत्तर में श्रिंगी पर्वत है यह उस देश के पर्वत है पूर्व दिशा में जठर और देवकूट पर्वत हैं मेरू से दक्षिड में निशत, उससे दक्षिड में हेमकूट, उससे भी दक्षिड में हेमवान हैं मेरू से पश्चिम में माल्यवान और गंध मादन दो पर्वत हैं ये परवत राज सिद्ध चर्णों से सेवित हैं। ये हेमबत नाम का वर्ष भारत के नाम से प्रसिद्ध है। मेरो परवत के पूर्व में मंदर नाम का परवत दक्षिण में गंध मादन, पश्चिम में विपुल, उत्तर में सूप पार्षव नाम के परवत राज हैं। पूर्व में चैत्र रत, दक्षिन में गंध मादन, पश्चिम में वैब्राज, उत्तर में सवितुर्वन है। चार ही उस पर महान सरोवर हैं, इनमें मुनी लोग क्रीडा करते हुए विचरते हैं। पूर्व में अरुनोद, दक्षिन में मानस, पश्चिम में सितोद, उत्तर में महा भद्र सरोवर है। अरुनोद सरोवर से पूर्व में बहुत से परवत हैं, जिन्हें मैं संख्षेप से कहता हूँ। सितांथ, कुरुंड, कुरर, विकार, मनी, शैल इत्यादी परवत हैं मंदर परवत के पूर्व दिशा में सिध्धों का वास है वहाँ परवतों की गुफा में और वनों में रूद्रक्षेत्र है मानस सरोवर के दक्षिन में बहुत से परवत हैं जिनमें दिव्य रूद्रक्षेत्र स्थापित किये गए हैं दिव्य परवतों के उपर देव शंकर के असंख्य धिमान है जिनमें शिवजी की कृपा से अनेक सिध्ध और मुनी लोग वास करते हैं इसी प्रकार से पातालों की भी स्थिती है वहाँ भगवान विष्णों की साक्षात मूर्ती भगवान हलायोद विध्यमान है वहाँ देव देव की शैया है पनस व्रिक्षों के वन में श्री शुक्राचार्य सहित उरग रहते हैं मनोहर वन में करोडों संख्याओं के व्रिक्ष हैं वहां गणों के साथ नंदीश्वर शिफ की स्थुति करते हैं संतानक स्थली के मध्य में साक्षात देवी सरस्वती रहती है इस प्रकार संक्षेप से मैंने वन तथा परवतों में रहने वाले इन वन वासियों की कथा तुमसे कही है इनका वर्णन विस्तार से मैं नहीं कह सकता भगवान की रचना से देशों का वर्णन सूच जी बोले शितान परवत पर पारिजात वन में इंद्र उसके पूर्व में कुमु दादी परवत है वहां दान्वों के आठ परवत हैं स्वर्ण कोटर में भी राक्षिसों के स्थान है, नीलक लोगों के भी सड़सत नगर है, नील परवत पर भी पंद्रह नगर है, किन्नर और विद्याधरों के महा शैल पर तीन पुर है, बैकुंट में श्रीमान गरुड, करंच में नील लोहित और वसुधार में वसूओं का निवास थान है, रत्न घाट पर सब्त रिशियों के साथ स्थान है, गजशेल पर दुर्गा आदी के स्थान है, सुमेरू पर वसूओं का स्थान है, सुनील पर राक्षिसों का वास है, पंच कूट पर पांच करोड नगर हैं शर्थ श्रिंग पर यक्षों के सौपुर हैं श्वेतोदर पर सुपर्ण का स्थान पिशाचक पर कुबेर का तथा कुमुत पर किन्नरों का सहस्त्र शिखर शैल पर दैत्यों का निवास रहता है मुकुट पर पन्नगों का पुश्प केतू पर मुनीश्वरों का वास है तक्षक शैल पर चार स्थान है जहाँ पर ब्रह्मा इंद्र विश्नु तथा रूद्रका तथा गुह सुमेर तथा सोम भी स्थान बना कर रहते हैं श्रीकंड की परवत गुहा में उमा सहिद शंकर निवास करते हैं श्रीकंड के अधिकारी देवेशवर शंकर ही है इस अंड की उत्पत्ति शंकर से हुई है इसमें संशे नहीं है वैसे अनंत ईश आदी को भी अंड पालक कहे गए हैं और विद्धेश्वर आदी चक्र वर भी है श्री कंट से अधिश्टित स्थान मर्यादा पर्वतों पर संग्षेप से मैंने कहा है यह संपूर्ण चराचर जगत श्री कंट से ही अधिश्टित है प्रलय की अगनी अर्थात शिफ तक का वर्णन मैं विस्तार से भला कैसे कर सकता हूं भुवन कोश में स्थित अनेकों द्वीपों का वर्णन सूच जी बोले सुशोभन महाकूट गिरी के बीच में देवकूट पर्वत है जो सोना नीलम गोमेद वैदूर्य आदी की कांती वाला तथा अनेकों मनियों से निर्मित चंपक अशोग पुन्नाग बकुल आदी के व् कर्शा करने वाले अनेक प्रकार के व्रिक्षों से शोभाई मान है दस योजन विस्तार वाला नाना भूत गणों से युक्त यहां भूत वन है उसमें महा मनियों से स्थित शंकर भगवान का प्रकाश वाला स्थान है वह स्थान सोने के परकोटा वाला तथा मनियों से दीश्वरगणों से सुशोभित, ब्रह्मा, विश्णु, इंद्र के समान मूर्तियों से युक्त, देवताओं के प्रभु शंकर जी का निवास है। देवता लोग उनकी सदा पूजा करते हैं। शंग जालर आदी का शब्द निरंदर होता है। देवगण, सिध आदी सदा शंकर की पूजा करते हैं। यहां देवराज कुबेर आदी का स्थान है, अन्य करोडों यक्षों का भी स्थान है। यहां गणों सहित हर की पूजा होती है। वही मंदाकिनी नाम की नदी है, जिसके सुवर्ण और मनियों के सोपान है। यहां जंबू नदी में पद्म गंत स्पर्ष से युक्त नाना प्रकार के कमल खिले हैं। यक्ष, गंधर्व, अपसरा आदी इस नदी का सेवन करते हैं। देव, दानव, यक्ष, किनर, गंधर इस पवित्र मंदाकिनी के जलका सेवन करते हैं। उस नदी के उत्तर की और महादेव जी का सुंदर स्थान है, जो वैदूर्य मनी आदी से संपन्न है। उसमें शंकर जी विराजते हैं। वहां गणो सहित, अंबिका सहित, शिवजी महाराज क्रीडा करते हैं। वहीं पर अनेक महलों से युक्त रूत्रपुरी नाम का नगर है। वहां अपने स्वरूप को सैक्डो प्रकार का बनाकर शंकर जी अंबिका और गणों के साथ क्रीडा करते हैं। ऐसे शंकर जी के हजारों स्थान हैं जिन्हें शिवाले कहते हैं। ए मुनिश्रेष्ठ प्रतेग वी पर्वतों पर नदियों के किनारों पर तथा समुद्रों की संधियों पर अनेकों शिवजी के स्थान है। भुवन कोश का स्वभाव। सूच जी कहने लगे। हे भ्रामनों मैंने तुमसे बहुत से जलवाली नदी और सरोगरों को कहा जो असंख्य हैं। कोई पूर्व मु पूंतों का आधार है और देवताओं के लिए अमरित का भंडार है। उससे निकली हुई आकाश की नदी अमरितोद का नाम बाली है। वह ज्योतिश्मती है, करोडों तट और आकाश से युक्त है। जैसे सोम है वैसे ही वह दिनों दिन बदलती रहती है। वह 84,000 योजन उची है, वहां बहुत उचा मेरु है। वह श्री कंठ अम्बा के साथ कृड़ा करते हैं। वही पर मेरु की परिक्रमा करती हुई पुन्य जल वाली नदी आती है, जो मेरु पर्वत के चारों शिखर पर गिरती हुई, महा देब जी की आग्या से समुद्र में गिरती है। इससे निकली अनेक नदियां सब द्वीपों और पर्वतों में बह रही है ऐसी नदियां असंख्य हैं गंगा तो अंबर से ही आई है भद्रशव देश में स्त्री और पुरुष सभी चंद्रमा की सी शकल वाले हैं जो काले आम के रस्त का भोजन करने वाले हैं और शिवजी क क्रिपा से 10,000 वर्षों तक जीवित रहते हैं तथा रमनीक देश में जीव वट के फल का भोजन करते हैं वे 11,500 वर्ष तक जीवित रहकर शिव का ध्यान करते हैं कुरू वर्ष में स्वर्ख से आय हुए सभी जीव मैथ्यून से उत्पन होते हैं तथा दूद का भोजन कर भारत वर्ष में मनुष्य कर्म के अनुसार आयू वाले नाना वर्ण वाले छोटे कत के होते हैं जो सौ वर्ष की आयू वाले हैं वे अनेक देवों के पूजन में लगे रहते हैं तथा अनेकों प्रकार के कर्मों का फल भोगते हैं वे सभी कमजोर तथा थोड़े भोगी होत हैं भारत वर्ष के लोगों की प्रवृत्ति स्वर्ग और अप्वर्ग में होती हैं किम पुरुष देश में रहने वाले पुरुष सोने के से रंग वाले तता स्त्रियां अपसराओं के तुल्ले होती हैं दस हजार वर्ष तक जीवित रहती हैं उन्हें रोग तता शोक नहीं होते हैं उन्हें मृत्यू की जरा भी बादा नहीं है एक के रसका पान किया करते हैं और शंकर जी की भक्ति में ततपर रहते हैं इलाव रत में रहने वाले 10,000 वर्ष तक जीवित रहते हैं वहां न तो सूर्य तपता है न चंद्र न क्षत्र चमकते हैं शंकर के प्रभाव से में कमल के समान सुंदर आकार वाले होते हैं जंबू द्वीप के रहने वाले जंबू रसका पान करते हैं उनको जरा तथा भूप बाधा नहीं पहुंचाती उनको ग्लानी तथा मृत्यू भी नहीं सताती है इस प्रकार नौ द्वीपों के रहने वालों के वर्ण आयू आदिका मैंने संक्षेप से वर्णन किया है पित् सभी परवतों पर अंबा के साथ और गणों के साथ भगवान नील लोहित वास करते हैं ये सभी परवत राज जम्बु द्वीप में ही स्थित है